नमस्कार दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी खटपुड़िया बनाना। मैंने कढ़ाई में घी डाल दिया है। अब मैं इसमें 300 ग्राम सूजी डालूंगी। अब मैं इसको अच्छे से लाल करके फ्राई करूंगी। बहुत अच्छा काफ़ी लाल करना पड़ेगा इसको। पा रहे हैं कि मेरी सूजी एकदम लाल तरीके से मैंने इसको अच्छे से भून लिया है, एकदम एकदम बेहतरीन तरीके से। अब मैं इसको निकाल दूंगी। आगे का मैं आपको दिखाती हूँ कैसे। दोस्तों, जैसे आप देख पा रहे हैं, मैंने सूजी भूज के अच्छे से रख लिया है। मैंने यहाँ 250 ग्राम वो लिया खोआ, 100 ग्राम किशमिश ली हूँ, 250 ग्राम चीनी भी लिया है और यहाँ पे नारियल काट के रखी हूँ और यहाँ पे काजू बादाम को पीस दिया है, क्योंकि खड़ा डालती हूँ बच्चे निकाल के फेंक देते हैं, इसलिए मैंने इसको पीस के डालना है। और ये तेल ली हूँ मैं रिफाइंड आटा गूंथने के लिए। आगे आपको बताती हूँ कैसे बनाना। जैसे आप देख रहे हैं कि मैंने आटा ले लिया, आटा में थोड़ा सा नमक डालूंगी। उसके बाद इसमें मैं ये रिफाइंड डाल दूँगी पूरा। फिर इसको अच्छे से आटे में रिफाइंड और नमक को मिलाऊंगी, दोनों को अच्छी तरीके से मिलाऊंगी, क्योंकि आटा नमक डालने से ये जो कुरकुरी बनती है अच्छा लगता है खाने में, सोगी नहीं होता है। अब मैं इसमें पानी डालूंगी। आटा को कड़क ही सानना पड़ता है, इसको गीला बिल्कुल नहीं करना होता है। आटा एकदम कड़क होना चाहिए। जैसे आप देख पा रहे हैं, सामान मैंने आपको पहले सारा दिखा दिया था। अब मैं इसमें मिक्स करूंगी। ये मैंने लिया सूजी, इसमें कटा हुआ नारियल डाल दिया। अब मैं इसमें पीसे हुए सारे मसाला, काजू बादाम किशमिश सब है, इसमें डाल दिया। अब मैं इसमें खड़ा किशमिश डालूंगी। इसके बाद मैं इसमें खोआ डालूंगी। अब मैं इसमें चीनी डालूंगी। चीनी को मैंने इसमें डाल दिया। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी एक में सारे, अच्छे से हाथ से ही मिक्स करूंगी, क्योंकि खोआ है तो चम्मच से दिक्कत होगा, इसलिए मैं हाथ से ही मिक्स कर रही हूँ। सारा अच्छे से मिक्स कर दूंगी। जैसे आप देख पा रहे हैं, अब मैं इसको बेल रही हूँ। कैसे भरना है, कैसे बनाना है, मैं आपको A to Z सब बताऊंगी। अब मैंने यहाँ मसाला तैयार करके रखा है, सब मिक्स करके रखा। अब मैं इसको इसमें भरूंगी। इसको भी मैं ज़्यादा ही भरूंगी क्योंकि ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं इसको अच्छे से दबा दूंगी सारे को, ताकि ये तेल में जाके खुले ना, नहीं तो सारा तेल ख़राब हो जाता है। अब मैं इसको अच्छे से दबा दिया। अब मैं इसको अच्छे से मोड़ूंगी। ये मैं बना रही हूँ खटपुड़िया। इसको गुजिया भी बोलते हैं, इसको करंजी भी बोलते हैं। सबके यहाँ का अलग अलग तरीका है बोलने का, हमारे यहाँ इसको यही बोलते हैं। अब मैंने इसको तेल में डाल दिया।
जैसे आप देख पा रहे हैं मैंने इसको अच्छे से कढ़ाई में सेक दिया है, एकदम प्यारा सा, एकदम रेड कर दी हूँ। खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है, आप इसको ज़रूर बनाइए घर पे और बना करके इसको खाइए, बड़ा प्यारा लगता है। मैंने इसको एकदम रेडी कर दिया है बना के। देखिए मैं आप लोगों के लिए बहुत प्यारा सा गुजिया बना के रेडी की हूँ। आप लोग इसको खाइए, इंजॉय करिए और मेरे लिए लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you, thank you.